विशुनात प्रताप सिंग 1971 तक वीपी सिंग उतर प्रदेश से कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी के रूप में विधान सभा के सदस्य बने 1971 में वे पहली बार फूलपूर से लोगसभा सदस्य के रूप में चुने गए और 1974 में इंद्रिया गांधी के मंत्री मंदल में उन्हें उपवानी जे मंत्री बनाये गया बाद में वे 1976 में कैबिनेट मंत्री भी बने विशुनात प्रताप सिंग 1980 से 1982 तक उत्तर प्रदेश के मुखे मंत्री भी रहे सन 1983 से 1988 तक वे राजय सभा के सदस्य रहे वर्ष 1984 में उन्हें उत्तरपरदेश कॉंग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया 1984 से 87 के बीच उन्होंने बतोर वितमंत्री के रूप में देश की सेवा की और आर्थिक उधारिकन की नीतियों को आगे बढ़ाया कॉंग्रेस से अलग होने के बाद उन्होंने अपनी अलग राजनेतिक पार्टी जनतादल बनाई 1989 के चुनावों के बाद बनी गड़पन्दन सरकार में उन्होंने देश की प्रधानमंत्री का कारेभार संभाला 1990 में उन्होंने इस पत्त से त्यागपत्र दे दिया अपने प्रधानमंत्री काल के दोरान पिछडे वर्गों को नौकरी में आरक्षन दिलाने के लिए उन्होंने मंडल आयोकी रिपोर्ट को लागू करने का फ्रेंसला किया विशुनात प्रताप सिंग सामाजिक न्याय के लिए जीवन प्रयंत संग हर्ष करते रहे बहु आयामी प्रतिभा के धनी वे एक चित्रकार और कवी भी थे आने वाली पीडियां श्री सिंग को देश में सामाजिक न्याय के प्रणीता के रूप में याद करेगी ब्यूरो रिपोर्ट डिडि न्यूज